हम इस वीडियो में सीखेंगे कि बीना नाम का फोल्डर कैसे बनाये जाए Creating Folder Without Name इसके लिए सबसे पहले हम एक Normal Folders है जैसे फोल्डर बनता है वैसे फोल्डर हम बना लें इसके लिए हम Right Button दबा के New Option पे जाके फोल्डर पे बन क्लिक करें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे New Folder के नाम से एक फोल्डर बन चुका है इसमें हमने आपको स्क्रीन पे दिखा रखा है यहाँ पे देख सकते हैं Creating Folder Without Name के लिए कुछ भी कल्प हमने दिया है इसमें सबसे पहला मिथड है फोल्डर बनाने का जाए कि आप Alt की साथ जाए 9 जो निमरिक बटन है उसको आप 15 टाइम जा 15 बार प्रेस करें जाए तो आईए हमने का Alt को प्रेस करें और आप 15 बार जा 9 बटन को प्रेस करें जाए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चोदह, पंदह, और बाहर क्लिक कर दे जाए ऐसा करते ही बिना नाम का फोल्डर जाए बन जाएगा यह पहला मेथड सा आपका फोल्डर बिना नाम का बनाने का जाए दूसरा मेथड हम यूज करते हैं, उसी तरह जाए मैंने कहा कि आप इस फोल्डर को पहले डिलिट कर लो एक और फोल्डर आप बनाऊ जाए, दूसरा मेथड हम फोल्डर बनाने का यूज करेंगे जाए, इसके लिए आप फोल्डर बनाएं और आप Alt की साथ जाए, देख सकते हैं आप दूसरा मेथड दिखा रहे हम कि Alt की साथ 0,1,6,0 को आप प्रेस करेंगे हमने कीबोर्ट से प्रेस किया 0,1,6,0 और बाहर मैंने क्लिक किया जाए इस तरह आप देख सकते हैं कि दूसरा मेथड था बिना नाम का फोल्डर बनाने का जाए चलिए हम तीसरा तरीका भी देखते हैं कि बिना नाम का फोल्डर कैसे बनाएंगे जाए तो इसके लिए भी आप पहले फोल्डर को बना लें और तीसरा method हम दिखा रहे हैं कि आप यहां पे देख सकते हैं कि alt के साथ आप 255 बटन को प्रेश करेंगे आप alt को प्रेश करें और 255 दबाएं और बाहर क्लिक कर देगा यह तीसरा method था जो मैंने आपको बताया जाए आपको screen पर यह तीनों method दिखाई दे रहे हैं एक और तरीका है जिसके मादयम से हम बिना नाम का folder जाए create कर सकते हैं और वो तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं आप पहले folder बना लो folder बनाने के बाद जाए आप इसके उपर जाए आप देख सकते हो new folder जो दिखा रहा है जहां पर आपको नाम देना होता है folder के लिए उस पर राइट बटन को प्रेस करें और देखें आप इस विकल्प menu में जाए insert unicode control character का विकल्प दिखा रहा है इसमें बहुत सारे विकल्प आपको इसकी pop-up menu में दिख रहे हैं जिसमें आप देख सकते हो lrm जिसको लिए यहां full name दिया हुआ left to right mark rlm right to left mark इसी तरह और भी बहुत सारे यहां पर code दिए गए हैं जिसमें से आप किसी भी code को आप select करो और जैसे मैंने हमने लिया lrm select किया और बाहर क्लिक किया है यह था बिना नाम का folder बनाने का चौथा तरीका है तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें धन्यवाद